तो हम लोग washing powder को समझ रहे हैं यहाँ पे कि उसमें क्या क्या चीज़ें कस्टमर चाहता है, क्योंकि washing powder में सबसे पहले तो झाग बनाता है, तो झाग बनाने के केमिकल डालेंगे तो झाग बनेगा। तो झाग बनाने के केमिकल कौन कौन से? Acid slurry, AOS, SLES। अब AOS SLES कभी से washing powder के लिए नहीं बने थे, ये आप अभी भी देखेंगे शैम्पू का मेन इंग्रेडिएंट है। लेकिन क्यों? क्योंकि इसमें यूज इसलिए किया जाता है washing powder में क्योंकि लोग देख रहे हैं कि इससे झाग बढ़ती है। AOS की झाग मजबूत नहीं होती। कल हम लोग ने एक एक्सपेरिमेंट किया था, सर आप आएंगे यहाँ पे, आना चाहेंगे? कल आप थे तो वीडियो में आइए, आगे आ जाइए। कल इनके सामने एक हमने एक्सपेरिमेंट किया था, वो भी वीडियो मेरे फ़ोन में भी रिकॉर्ड है और ये यूट्यूब पे भी जाएगा, मैं साइलेंट कर दीजिए, यूट्यूब पे भी जाएगा। उसमें सर हम लोग ने AOS की झाग देखी थी। एक हमारे भाई साहब थे, कहाँ से आए थे वो? झारखंड से आए थे, ठीक। वो लेके आए थे एक फॉर्मुलेशन जिसमें AOS OS सब चीज़ें पड़ी हुई थी, और हमने किससे बनाया था, जो भी हम बनाने जा रहे हैं प्रीमिक्स वाले सिस्टम से बनाया था, जिसमें AOS OS नहीं पड़ा, जिसमें हमने कोई चीज़ जो बनाई है वो पड़ी है। तो उन दोनों की फोमिंग को टेस्ट किया गया था। पहले झाग किसकी मरी थी?
उनका मरा।
AOS वाले का। क्यों ऐसा हुआ था? क्योंकि AOS की जो झाग होती है, शैम्पू की आपने झाग देखी है, वो जल्दी मर जाती है, फूट जाते हैं, बबल्स बड़े तो बनते हैं लेकिन ऐसे हाथ में ऐसे रखो या पकड़ो तो फट जाते हैं, जल्दी मर गई थी। तो ये इसका एक पूरा वीडियो है, ये कल या परसों यूट्यूब पे आ जाएगा, तो आप उससे भी कंपैरिजन कर सकते हैं, क्योंकि मैं इसकी चर्चा इस वीडियो में कर रहा हूँ, तो आप वो भी देखिएगा तो आपको समझ में आएगा कि हम क्या करने जा रहे हैं। तो इसमें हम लोग फोमिंग के केमिकल डालेंगे तो फोमिंग आएगी। क्लीनिंग के केमिकल कौन कौन से होते हैं? देखिए कपड़ा एक तरीके का नहीं होता है, कपड़ा देखो कई तरीके का होता है, ठीक।
बिल्कुल
अब आप सर शर्ट पहने अलग तरीके की पहने, वो अलग तरीके की पहने, हम अलग तरीके की टी शर्ट पहने, कॉटन होता है, फैब्रिक अलग अलग होते हैं, और दाग भी एक तरीके का नहीं होता है, ठीक, दाग भी कई तरीके हो सकते हैं।
बिल्कुल।
तो उसको सिर्फ सोडा और स्लरी साफ नहीं कर सकता, तो इसलिए हमको कॉम्बिनेशंस ऑफ केमिकल्स को लेना पड़ता है एज पर the formulations. क्या क्या लिया है हमने? सोडा तो देखिए बेसिक आइटम है, अगर आप स्लरी यूज कर रहे हैं तो सोडा लगेगा ही लगेगा, क्योंकि स्लरी को न्यूट्रलाइज करने के लिए सोडा चाहिए, कंपलसरी है, ठीक।
कंपलसरी
तो सोडा इसमें चलेगा ही चलेगा। सोडियम मेटासिलिकेट यहाँ पे लिखा हुआ SMS लिखा होगा, सोडियम मेटासिलिकेट कफ कॉलर के मैल को साफ करने के लिए होता है।
जी
ये आपका ओपन एल्कली है, इससे जब आप साफ करते हैं कपड़ा तो ये हाथ में भी नहीं लगता, ऐसे कास्टिक है ना हाथ में लगता है, आप कास्टिक को अपने हाथ से नहीं उठा सकते, सोडियम मेटासिलिकेट को आप अपने हाथ से उठा सकते हैं।
बिल्कुल।
ये आपके कपड़े में माइल्ड रहता है और कपड़े में ये कभी भी कोई परेशानी नहीं देता, लेकिन हर चीज़ की एक लिमिटेशन होती है यूज़ करने की, वो हम आपको बाद में बताएंगे कि अगर आप इस सिस्टम से बनाएंगे तो एज पर the formulation कितना यूज़ करना चाहिए, ठीक है। इसके बाद देखिए TSP है, ट्राई सोडियम फॉस्फेट। अब TSP दो काम करता है, एक तो वाटर सॉफ्टनिंग करता है, कपड़े को सॉफ्ट रखता है, और वुलन कपड़ों को धोने के लिए सोडियम मेटासिलिकेट और TSP बहुत अच्छा है, क्योंकि कास्टिक और सोडा वुलन कपड़ों के रेशो को काट देता है। वुलन जो कपड़े होते हैं ना, आपको तो ये नहीं पता कि आपका कस्टमर कौन सा कपड़ा ले जाके धोएगा, भाई सर्दी है तो वुलन ही धोएगा आप ही के पाउडर से। तो अगर आप उसमें ज़्यादा कास्टिक डाल दोगे तो उसके रेशे कट जाएंगे। तो आप देखते हो कि धागे धागे गोले गोले निकल आते हैं वुलन कपड़ों में। वो इसलिए होते हैं क्योंकि वो रेशे कट गए। washing powder या जो भी आप केमिकल या डिटर्जेंट यूज़ कर रहे हो उसने उसको डिस्ट्रॉय करना शुरू कर दिया है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग माइल्ड भी लेते हैं ताकि हम लोग उसको अच्छे से बना पाएँ और यूज़ कर पाएँ। तो सोडियम मेटासिलिकेट और TSP इसलिए यूज़ किया जा रहा है। स्टेन रिमूवर मतलब जिद्दी दाग हटाने के केमिकल, जो दाग आसानी से नहीं जाते, जैसे खून के, ग्रीस के, इंक के, जो देर से जाते हैं। अच्छा, अब इसमें दो तरीके के केमिकल आते हैं स्टेन रिमूवर में। एक आता है कि जो एक ही बार में दाग को हटा सकता है, लेकिन वो आपके कपड़े के कलर को भी खराब कर देगा, आपके कपड़े की क्वालिटी और फैब्रिक को भी खराब कर देगा। तो हम लोग माइल्ड स्टेन रिमूवर्स यूज़ करते हैं कि बिना फैब्रिक को खराब करे washing powder आपका काम कर पाए, करेक्ट। इसके बाद इसमें हम लोग डालते हैं वाटर सॉफ्टनिंग के केमिकल। वाटर सॉफ्टनिंग क्या चीज़ है, ये खुद में एक बहुत बड़ा विषय है। वाटर सॉफ्टनिंग का मतलब है कि पानी में क्या होता है कि खारापन होता है। इसको नापते हैं हम लोग TDS metre से। मैं भी आपको दिखाऊंगा कि TDS metre क्या होता है, अभी बाद में दिखा दूंगा। और पानी का खारापन कैसे डिफर करता है, पीने वाले पानी का खारापन अलग होता है, जिससे कपड़ा धो रहे हैं उसका खारापन अलग होता है। तो जब आप कपड़ा किस पानी में धुलेगा ये आपको नहीं पता, तो आपको अपने प्रोडक्ट में ही एक केमिकल ऐसा मिलाना चाहिए कि, क्योंकि धोने का पैटर्न क्या है कि एक बकेट में ही होता है, या एक वॉशिंग मशीन भी काइंड ऑफ अ बकेट है, उसमें एक मिनिमम पानी में होता है। हम उतने पानी के खारेपन को कम कर लें अपने केमिकल्स डाल के, तो इसलिए वाटर सॉफ्टनिंग करते हैं। इससे चिकनाहट बढ़ती है, ठीक, और झाग और सफाई भी बढ़ती है। वाटर सॉफ्टनिंग से दो काम हो रहे हैं, चिकनाहट भी आती है, ऐसे बोलते हैं ना लोग चिकनाहट कम है, तो चिकनाहट बढ़ानी है तो आपको ये पता होना चाहिए कि किस केमिकल पे काम करना है। अब आप सोडा बढ़ाने लगोगे तो उससे चिकनाहट नहीं बढ़ेगी, आप स्लरी बढ़ाने लगोगे उससे चिकनाहट नहीं बढ़ेगी।
नहीं बढ़।
क्या बढ़ाने से बढ़ेगी, इसलिए मैंने इसको कैटेगराइज किया हुआ है, हर एक कैटेगरी के आइटम रखे हैं कि क्या बढ़ाने से क्या होता है, ठीक है जी।
क्या होगा? जी जी।
इसके बाद चमक लाना है कपड़ा धोने के बाद, उसमें ब्राइटनिंग एजेंट्स डाल सकते हैं। दो ब्राइटनिंग एजेंट्स है, कोई भी एक यूज कर सकते हैं, CBX या टीनोपॉल में से यूज कर सकते हैं।
हाँ।
वाटर सॉफ्टनिंग में हमने इसमें पॉलीमर और जियोलाइट लिया था।
जी
पॉलीमर और जियोलाइट सस्ता और इफेक्टिव है, दोनों का कॉम्बिनेशन बढ़िया काम करता है, तो आप ये ले सकते हैं अगर आप इस तरीके से washing powder बना रहे हैं। इसके बाद लास्ट चीज़ है, दो चीज़ें रह गई हैं। एक है फिलर्स। फिलर्स का मतलब होता है कि कीमत और वजन को बढ़ाने के केमिकल्स।
जी।
देखो सारा कुछ केमिकल केमिकल डाल देंगे तो कॉस्ट बहुत भाग जाएगी, कॉस्ट ज़्यादा हो जाएगी तो कस्टमर के दायरे में वो चीज़ प्रोडक्ट नहीं आ पाएगा। तो हमको दायरे में लाना है तो हम लोग क्या करते हैं, इसमें नमक और डोलामाइट सबसे कॉमन फिलर्स हैं। इसके अलावा सोडियम सल्फेट डल सकता है, इसके अलावा बाजार में और भी फिलर्स आ गए हैं अलग अलग तरीके के, आप फाइंड आउट करेंगे, हमसे भी बाद में भी ले सकते हैं लिस्ट। तो इसमें ये सारे फिलर्स हम लोग डाल सकते हैं। हमने कॉमनली दो रखे हैं, सॉल्ट और डोलामाइट, क्योंकि ये पूरे भारत में ईजिली अवेलेबल है।
इसके बाद कॉस्मेटिक वैल्यू का मतलब होता है कि प्रोडक्ट बनने के बाद देखने में खूबसूरत होना चाहिए, परफ्यूम, दाना, ये सब चीज़ें होनी चाहिए। तो अगर हम ये 6 पैरामीटर्स को ध्यान में रखेंगे और ये सारे केमिकल डालेंगे और इसका एक रेशियो बनाएंगे तो हमारा, अच्छा अब रेशियो किसी भी रेट पे सेट हो सकता है। सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि कौन सा प्रोडक्ट क्या रेट पे बनाएं।
बना।
अब जैसे आप भाई साहब कहाँ से आए थे बताया था आपने?
हम बांदा नारायणी बांदा।
बांदा से आए थे। आप मुझे अगर आप एक 100 रुपये का नोट दो और कहो ऋषभ भैया एक अच्छा washing powder 100 रुपये में दे देना है, और ऋषभ भैया अगर आपको कोई चीज़ 20 या 25 रुपये में बनाए और 100 रुपये में दे दें तो आप मेरे पास दोबारा आओगे नहीं।
नहीं यार।
क्यों? क्योंकि ऋषभ भैया को ये नहीं पता था कि आपको 100 रुपये में किस रेट का चीज़ देना था।
बिल्कुल।
आपको हमने गलत चीज़ दी तो आप मेरे पास नहीं आओगे, और कस्टमर भी इस बात समझ जाता है।
नहीं आए।
तो इसका हम लोगों ने काम करते करते एक्सपीरियंस निकाला है बहुत सारे सक्सेस और फेलियर को, क्योंकि मेरे पास तो हज़ारों लोग आ रहे हैं मंथ में, तो हमने कितने लोग सक्सेस होते हैं, कितने लोग फेल होते हैं, कौन कैसा रिस्पॉन्ड कर रहा है, इस पे हम लोगों ने कई सालों का एक एनालिसिस रिपोर्ट निकाली है कि MRP to cost price ratio क्या होता है और किस रेट पे अगर हम किसी कस्टमर को सर्व करते हैं तो उसका रिस्पॉन्ड कितना पॉजिटिव आता है। तो जिसमें ये निकला है, जैसे अगर आप मुझे 100 रुपये देते हो, अगर मैं कोई चीज़ 40 से 45 रुपये की बनाऊं, कीमत कॉस्ट प्राइस 40 से 45 रुपये होगी और 100 रुपये में ग्राहक को दूं तो ग्राहक उस पर रिपीट करता है। ये एक manufacturing cost price washing powder के लिए, सब प्रोडक्ट्स के लिए अलग अलग हो सकती है। washing powder की चीज़ अगर 100 रुपये में बेची जा रही है तो उसके 40% पे कीमत पे उसकी कॉस्ट प्राइस होनी चाहिए। ये एक मिनिमम कट ऑफ है, अगर आप इससे नीचे जाते हो तो नहीं बिकता। अब इसका मैं आपको लाइव प्रूफ बताता हूँ। 100 में 3 किलो चलता है बिना स्कीम के, क्या बिक रहा है?
बिल्कुल। नहीं, वो भी स्कीम के दम पे।
क्या क्वालिटी के दम पे बिक रहा है? स्कीम के दम पे बिक रहा है ना। जिस दिन उसकी स्कीम हटा देंगे वो बिकना बंद हो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल। बंद हो जाएगा।
तो यही मैं आपको बात समझा रहा हूँ कि अगर क्वालिटी के दम पे कोई चीज़ बिकवानी है तो उसकी कीमत अगर आपने 100 रुपये MRP set की है तो कम से कम 40-45 रुपये के आसपास उसकी कॉस्ट प्राइस आपको रखनी चाहिए।
हाँ बिल्कुल।
बिना स्कीम के भी वो बिक सकता है, नहीं तो फिर आपको वही 30 रुपये में रखोगे तो स्कीम लगानी पड़ेगी।
जी। बिल्कुल।
इस बात को समझ गए सब लोग? कोई गलत तो नहीं बोले, लॉजिकली बात समझाई, ठीक।
जी। जी नहीं, जी बिल्कुल।
तो सबसे पहले हमको दायरा सेट करना है कि किसके लिए प्रोडक्ट बनाना है और किसके लिए बेचना है। तो बनाना किसके लिए है, सबसे पहले तो आपको ये देखना है किस वर्ग को आप प्रोडक्ट देना जा रहे हो। देखो, एक प्रोडक्ट सबके लिए नहीं होता, ये बात सबसे पहले आपको समझनी है।
बिल्कुल।
हाई क्लास प्रोडक्ट जो सर्फ एक्सेल एरियल खरीदते हैं उनको आप लो क्लास प्रोडक्ट दे दोगे तो कंप्लेन करेंगे। जो लो क्लास लोग हैं उनको हाई क्लास प्रोडक्ट दे दोगे तो वो खरीद नहीं पाएंगे, उनके लिए उसकी वैल्यू नहीं है। तो आपको हर एक वर्ग को ध्यान में रख के प्रोडक्ट बनाने पड़ेंगे। अब हिंदुस्तान यूनिलीवर बहुत बड़ी कंपनी है, सब लोग उसका नाम जानते हैं यहाँ पे। हिंदुस्तान यूनिलीवर के 3 प्रोडक्ट आते हैं। लोअर क्लास के लिए आता है व्हील, अलग ब्रांड, अलग सेगमेंट, अलग क्वालिटी, सब कुछ उसने अलग बनाया। मिडिल क्लास के लिए आता है रिन, अलग सेगमेंट, अलग वर्ग, अलग बात करता है वो, उसको बेचने के लिए अलग है। और हाई क्लास के लिए आता है सर्फ एक्सेल। अब सर्फ एक्सेल में भी मैटिक आता है, टॉप लोड, फ्रंट लोड, वो अलग अलग वेरिएंट है, लेकिन सर्फ एक्सेल हाई क्लास को कैटर करने के लिए उसने बनाया है। तो आपको भी एक वर्ग को सबसे पहले देखना है कि सोसाइटी में वर्ग कौन कौन से हैं और किसके लिए हम प्रोडक्ट डिजाइन करें। सबसे फर्स्ट बात यहीं से शुरू होती है, ठीक। किसके लिए प्रोडक्ट डिजाइन करेंगे, आपके लिए जो बेटर है वो मैं आपको गाइड कर सकता हूं। आप अभी ऊपर से नीचे मत आइए, अब नीचे से ऊपर बढ़िए। आप सबसे पहले या तो 100 में 3 kg का काम कर सकते हैं, या आप जो घड़ी और व्हील कर रहे हैं 70 रुपए में 1 किलो बेच रहे हैं, इस सेगमेंट को आप कैटर कर सकते हैं, क्योंकि ये जो सेगमेंट है ये गांव का ही सेगमेंट है। ये बिना टीवी एड के भी आपका प्रोडक्ट एक्सेप्टेंस रख लेता है। क्यों? क्योंकि इनको एक्स्ट्रा स्कीम दे दोगे तो आपका गिफ्ट दे दोगे, फ्री कुछ दे दोगे, या कुछ लालच दे दोगे, या कुछ उनको ऐसी पर्क्स दे दोगे जिसके थ्रू वो आपके प्रोडक्ट को एक्सेप्ट कर लेते हैं इजीली। इसके लिए ऐड चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा ऐड नहीं चाहिए, टीवी ऐड की ज़रूरत नहीं है। लेकिन सर्फ एक्सेल का ग्राहक कहाँ का है? शहर का है। अब शहर के ग्राहक आप हैं, यहाँ पे आप सभी लोग हैं। अब आप खुद बताइए, जब तक किसी चीज़ का ऐड नहीं देखते क्या वो प्रोडक्ट खरीदते हैं? लिवाइस की जीन्स खरीदते हैं तो लिवाइस का ऐड देखा है आपने तभी तो खरीदते हैं। कल को कोई और फॉरेन का ब्रांड आ जाएगा जिसका आपने ऐड नहीं देखा होगा, आप सोचेंगे उसको खरीदने के लिए, शायद खरीदें, राइट। तो ऐसा होता है कि हम लोग जो शहरी लोग हैं ना, जब तक ऐड नहीं देखते तब तक वो चीज़ पे ट्रस्ट नहीं पैदा कर पाते। लेकिन गांव में ऐसा नहीं होता है। गांव में थोड़ा भी ऐड दिखता है और कोई फ्री गिफ्ट और स्कीम चलती है शुरुआत में, तो दूसरे प्रोडक्ट को छोड़ के वो आपके प्रोडक्ट पे आ जाते हैं। इस बात को आप समझे? तो आप लोअर सेगमेंट से ऊपर जाइए, ऊपर से नीचे नहीं आना है। अच्छा, अब मैंने आपको एक ये सिस्टम समझाया, ये सारे केमिकल्स मेरे यहाँ मिलते हैं। मैं स्लरी भी बेचता हूँ, AOS भी बेचता हूँ, SLES भी बेचता हूँ, कंपनी का भी बेचता हूँ, मैंने खुद के भी डेवलप किया है। स्लरी परसेंटेज देख के मिलती है, इसका मेरे पास प्लांट लगा हुआ है। AOS मेरा hitran AOS के नाम से मैंने वीडियो डाले हैं यूट्यूब पे, मैंने एक डेवलप किया है। बाजार में और भी कंपनी के AOS मिलते हैं, ठीक। उसके बाद सोडियम मेटासिलिकेट मेरी मैन्युफैक्चरिंग का प्रोडक्ट है, TSP मेरी मैन्युफैक्चरिंग का प्रोडक्ट है, सोडे का एक सब्स्टिट्यूट मैंने बनाया है, ठीक। स्टेन रिमूवर हाइटॉक्स करके एक मेरी मैन्युफैक्चरिंग का प्रोडक्ट है। कास्टिक मैं नहीं बनाता हूँ, कोई नहीं बनाता, सारी फैक्ट्री आदित्य बिरला ग्रुप ने ले रखी है देश में। तो ग्रेसम का आता है आदित्य बिरला का, आपको सब लोग कास्टिक उसी का मिलेगा। पॉलीमर सबसे सस्ता मेरा है पूरे भारत में, आप सब जगह से रेट ले लीजिएगा, मेरा रेट ले लीजिएगा, मैं मैन्युफैक्चरिंग करता हूँ। जियोलाइट मैं मैन्युफैक्चरिंग करता हूँ, ठीक है। जियोलाइट इनफैक्ट पूरे नॉर्थ इंडिया में कोई बना ही नहीं रहा, मेरे पास सिर्फ गुजरात में 1 से 2 फैक्ट्री है, ठीक। इस पर मेरी मोनोपोली है। आपको पूरे देश में कहीं पे भी जियोलाइट चाहिए तो गुजरात से एक बार फाइंड आउट करो या मेरे से ले सकते हो आप लोग, ठीक। उसके बाद CBX का भी एक सब्स्टिट्यूट हम लोग बनाते हैं, सीबा का एक केमिकल है ये, CBX एक कंपनी है, सीबा स्पेशलिटी केमिकल, उसका ये प्रोडक्ट है। टीनोपॉल भी उसी का प्रोडक्ट है। डोलामाइट और नमक, ये आप समझिए समुद्र से नमक निकलता है खारे पानी से, और डोलामाइट कहीं से भी ले सकते हैं।
कहीं से भी ले सकते।
सर अंकल अगर आपको दिक्कत हो रही है आप बैठ जाइए।
नहीं नहीं, दिक्कत नहीं, थोड़ी मार्केट करनी थी ना, लेट हो गया और कुछ नहीं,
अंकल थोड़ा समझ लीजिए, ज़रूरी है, ठीक है। मैं इसलिए सबको समझा रहा हूँ, एक ही बात समझा रहा हूँ ताकि सब तक पहुँचे।
इसीलिए तो खड़े हुए हैं।
जी जी ठीक है। इसके बाद कॉस्मेटिक वैल्यू, दाना, परफ्यूम, कलर, ये सब आपकी कॉस्मेटिक वैल्यू बढ़ाने के लिए, ठीक। तो इसमें से अगर अभी मैंने आपको बताया और गिनाया भी कि मैं सारे केमिकल्स बेचता हूँ और ज़्यादातर केमिकल्स 60% केमिकल्स का मैं खुद भी मैन्युफैक्चरर हूँ। लास्ट 60 ईयर से hitran industries ये सारे केमिकल्स मैन्युफैक्चरिंग कर रही है, ठीक। तो अब मैं आपसे ये बात बोलूँगा कि ये सारे केमिकल जब मैं आपको बेचूंगा तो मेरा ही फ़ायदा ज़्यादा होगा, ठीक, क्योंकि ज़्यादा आइटम बेच रहा हूँ। अब आपका फ़ायदा कैसा हो, आप सभी का फ़ायदा कैसे हो, इसका मैंने जो दूसरा सिस्टम निकाला वो है कि 15 आइटम है ऊपर से नीचे तक लिस्ट में, अगर आप इसको लेके washing powder बनाओगे तो आपको महंगा पड़ेगा, ठीक, आपकी कॉस्ट ज़्यादा आएगी, आपका ट्रांसपोर्ट ज़्यादा लगेगा, ज़्यादा आइटम होंगे तो बजट लिमिटेड रहता है सभी का। अगर आपके पास मान लीजिए बजट 1 लाख रुपए है तो 1 लाख रुपए में मैं आपको कहूँगा 15 आइटम खरीदो तो हर एक की मिनिमम पैकिंग खरीदोगे, तो मिनिमम पैकिंग खरीदोगे तो कम आइटम आ पाएंगे उसी बजट में। जब कम आइटम खरीदने होंगे तो ज़्यादा प्रोडक्ट आ जाएंगे, ठीक। उसके बाद आपका ओवरऑल सिस्टम में इतने आइटम क्योंकि आप लगा रहे हो तो आपके रेट भी फ्लक्चुएट होते हैं। आज सोडे का रेट अलग है, स्लरी का रेट अलग है, हर एक महीने बाद चेंज हो जाएगा, तो बार बार कॉस्ट भी बदलनी पड़ती है, तो उससे क्वालिटी छिड़ जाती है। तो क्वालिटी को भी स्टेबल रखना है, क्योंकि देखिए बेचने की लागत नहीं बढ़ती है। एक बार आपने बाजार में कुछ भी फिक्स कर दिया, आपने बोला कि मैं 50 रुपये में तुमको पैकेट दूंगा, अगले महीने जाके ये नहीं बोल सकते हो कि भैया रेट बढ़ गया मैं तुम्हें 55 में दूंगा। वो 50 में फिक्स हो गया तो मतलब 50 में फिक्स हो गया। अब आपकी कॉस्ट प्राइस बढ़ गई 20%, कोई चीज़ आपको 30 की पड़ रही थी वो आपको 35 की पड़ने लग गई, तो आपका मुनाफा कितना कम हो गया, 10, 15 से 20% मुनाफा कम हो गया। तो मुनाफा आपका बढ़ा रहे, इसके लिए भी हमने एक सिस्टम बनाया है, अभी हम उस पर डायरेक्ट आ रहे हैं, उस पर बात कर रहे हैं और फिर आपको लाइव करके दिखा रहे हैं, फिर इसकी हम एक बार प्रैक्टिकल वैल्यू भी दिखाते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, आपका बजट बचाना, आपका ट्रांसपोर्ट बचाना, आपकी कॉस्ट कम करना, फ्लक्चुएशन से आपको बचाना और ओवरऑल सिस्टम की भी कॉस्ट को कम करना। आप इस प्रोडक्ट से अगर कोई चीज़ बनाएंगे 35 रुपए की, तो मेरा जो ये सिस्टम है जो आपको मैं बताने जा रहा हूँ, ये प्रीमिक्स वाला, इस सिस्टम से आप 10 से 15% कम कॉस्ट पे वही चीज़ बना सकते हैं, वही वैल्यू क्रिएट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें I guess आप सबने वीडियो में भी देखी होंगी, कई वीडियोस मैंने बनाए इस पे, चैनल पे हैं, जिसने नहीं देखी है वो जाके देख भी सकता है। आप hitran प्रीमिक्स डालेंगे या hitran ओटी पेस्ट डालेंगे, उसमें भी ये सब बातें मैंने समझाई है। अब मैंने प्रीमिक्स क्यों बनाया? प्रीमिक्स इसलिए बनाया कि ये जो ऊपर के 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 आइटम है, इसको मैंने प्रीमिक्स में डाल दिया। ऐसा समझो कि इन सब की क्वालिटी, इन सब की खूबी एक आइटम में कर दी और उसका रेट को फिक्स कर दिया, ताकि जब आप उस आइटम से बनाएं तो आपके भी रेट हमेशा फिक्स चलें, बार बार चेंज ना हो और एक ही प्रोडक्ट को लेने की जरूरत हो, इतने आइटम लेने की जरूरत ना हो। आपका स्टॉक बचा, आपका पैसा बचा, आपका ट्रांसपोर्ट बचा और एक ही आइटम में आपने सारा दांव लगाया। अब समझिएगा, हमने देखिए ये प्रीमिक्स में क्या क्या डाला है, फोमिंग, क्लीनिंग, वाटर सॉफ्टनिंग और स्टेन रिमूवर। ये चार गुण प्रीमिक्स में है। झाग भी बनाएगा, सफाई भी करेगा। अब आप आदमी ये पूछ सकता है कि सर प्रीमिक्स की आपने क्वालिटी कहाँ रखी है, बना के चलिए आपने एक प्रोडक्ट बनाया, उसकी क्वालिटी अगर हम कंपेयर करें तो किससे करें, किस लेवल की है। तो हमने इसको बिल्कुल टॉप नॉच पे रखा है। क्यों? क्योंकि नीचे से बढ़ाना घटाना मुश्किल है। अगर मैं इसमें फिलर मिला दूं प्रीमिक्स में, डोलामाइट और वो मिला दूं, और किसी को सर्फ एक्सेल की क्वालिटी बनानी है तो डोलामाइट उससे मैं हटा नहीं पाऊंगा। तो मैंने इसकी क्वालिटी बेस्ट रखी है सर्फ एक्सेल जैसी। प्रीमिक्स की क्वालिटी टॉप नॉच है। अभी मैं आपको ये भी कंपैरिजन दिखाऊंगा कि ये कैसे सर्फ एक्सेल बराबर इसका फोमिंग क्लीनिंग आता है। अब किसी को उसको सस्ता करना है, ठीक, तो प्रीमिक्स को आपको सस्ता करना है तो आप इसमें क्या मिलाओगे, जाहिर सी बात है फिलर मिलाओगे, सॉल्ट और डोलामाइट मिलाओगे। तो आपने इसमें सेकंड स्टेप में वही मिलाया। अभी मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। उसके बाद अब आपने उसको किसी एक रेट पे सेट कर लिया, ठीक। अगर आप जनरली 25 से 30 रुपए पे कोई चीज सेट करवाते हो तो वो घड़ी और व्हील के आसपास दिखने लग जाती है, ठीक। तो हमने इसको एक रेट पे सेट कर लिया 25 से 30 के आसपास, जो घड़ी और व्हील के आसपास की क्वालिटी बन जाएगी। अब ये पर्सन टू पर्सन डिफरेंट हो सकता है। ये मैंने इसलिए उसको एज अ केमिकल दिया आपको प्रीमिक्स, ये आपके हाथ में फिलर, क्योंकि आप खरीद के इसको आप अपने रेशियो के हिसाब से इसको सेट कर लो। 20 का बनाना है तो 20 को भी सेट कर लोगे, उसी रेशियो में फिलर मिला लो। 15 का बनाना है उसी रेशियो में फिलर बना लो। इस बात को समझे जी। और प्योर रखना है तो उसमें कुछ मत मिलाओ, खुद में ही सर्फ एक्सेल है, बन जाएगा। अच्छा, ओटी पेस्ट क्यों मिला रहे हैं कि जब आप किसी चीज में फिलर मिलाते हैं तो उसकी वैल्यू को गिरती है। अब आपने मान लीजिए उसमें हमने आपसे कहा कि मान लो कि फलाना में फलाना परसेंट फिलर मिला के इसको घड़ी की क्वालिटी के आसपास रख लो, मतलब उसकी फोम हाइट घड़ी के आसपास आनी चाहिए, उसकी क्लीनिंग घड़ी जैसी होनी चाहिए, वो आ गई। लेकिन क्या घड़ी जैसी चीज आपको मैं बना के दूंगा तो क्या मार्केट में आप सक्सेसफुल होगे? नहीं। आपको कुछ मलाई चाहिए, घड़ी प्लस होना चाहिए, तभी वो स्टैंड आउट करेगा घड़ी से या व्हील से या जिस भी प्रोडक्ट से आप हमको सेट करवा रहे हो। तो इसमें हमने उनमें सिर्फ 2% ओटी पेस्ट बनाया है, जो प्रोडक्ट वो डाला है। और ओटी पेस्ट क्या है, इसमें फोम बूस्टर है और फोम स्टेबलाइजर है, इसमें झाग देर तक टिकती है। इसका प्रमाण सर ने कल देखा था और अभी मैं आपको लाइव भी दिखाऊंगा कि किसी और प्रोडक्ट में झाग कितनी देर टिकेगी और घड़ी इस वाले में झाग कितनी देर टिकती है। अच्छा, ऑप्शनल केमिकल मैंने इसमें इसलिए लिखा है कि इसके अलावा अगर किसी भी चीज़, किसी भी बंदे को अपने हिसाब से कोई वैल्यू एड ऑन करनी है, बढ़ानी है, घटानी है, जैसे सरके में थोड़ी सी हमने और वैल्यू बढ़ाई है तो उसके में हम लोग एक एड ऑन एक केमिकल है वो डालते हैं, या जियोलाइट भी सरके में डाला हुआ है, ठीक, तो उससे इनकी और क्वालिटी को इम्प्रूव किया हुआ है, तो आप वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इनमें से कोई भी केमिकल यहाँ डाल सकते हैं, इससे इसकी वैल्यू और बढ़ेगी ही, ठीक। कास्टिक सोडा इसलिए डाला है ताकि जो प्रोडक्ट बन रहा है वो स्टेबल रहे, फोम उसकी स्टेबल रहे और सफाई भी बढ़ जाए। ठीक है, सफाई बढ़ाने के लिए डाला है। और कॉस्मेटिक वैल्यू देखिए, इधर भी हम लोग डाल लेते, इधर भी हम लोग डाल लेते दाना और परफ्यूम। तो ये पूरा जो चार्ट है, फ्लो चार्ट, ये इस बेसिस पे है कि हम लोग यहाँ पे 15 आइटम लेके बना रहे हैं, इससे भी हम फॉलो कर सकते हैं, पर हम यहाँ पे सिर्फ 5 से 6 स्टेप्स में कम से कम आइटम लेके washing powder बनाएंगे। अब इसको मैं आपको प्रैक्टिकल दिखाऊंगा। सर इसको आप पकड़ लीजिए। ठीक है, तो सबसे पहले ये देखिए हमारा ये प्रीमिक्स है। मैं एक लाइव फॉर्मुलेशन आपको बना के दिखा दे रहा हूँ। ये अप्रॉक्सीमेटली 25 से 30 रुपीज़ के बीच का बनेगा। ठीक है, तो मैं इसमें 45% तक प्रीमिक्स ले ले रहा हूँ। ये देखिए हमारा प्रीमिक्स है, बिल्कुल वाइट कलर का है, बिल्कुल हल्का washing powder है और इसकी क्वालिटी सर्फ एक्सेल के बराबर है, जैसा मैंने आपको बताया। ठीक है, इसमें हाई ग्रेड की फोमिंग भी है। इसको हम लोग देखिए काटा 0 पे है, तो इसको हम लोग अभी 45% तक ले लेते हैं। ठीक है जी। अब इसमें हमको मिलाना क्या है, फिलर्स। फिलर के तौर पे हम लोग 10% सिर्फ डोलामाइट मिलाएंगे ताकि थोड़ा सा ड्राई रहे और कॉस्ट कम हो जाए। अब आप सर सुबह मेरे पास आए थे, ये फॉर्मुलेशन आपको मिल जाएगा, परेशान मत होइए। आप मेरे पास आए थे, आपने मुझे दिखाया था, आपने नाम मत बताइएगा, फलाना जगह कानपुर से आपने माल लिया था, वहाँ से आपको फॉर्मुलेशन दिया गया, वहाँ पे डोलामाइट कितना पड़ रहा था, 25% आपने दिखाया था मुझे, राइट, 25% पड़ रहा था ना।
जी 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 जी।
हम लोग सिर्फ इसमें देखिए फॉर्मुलेशन में डोलामाइट कितना ले रहे हैं, 10%। कम डोलामाइट लेना चाहिए, ज़्यादा डोलामाइट नहीं लेना चाहिए। हम अवॉइड भी कर सकते हैं डोलामाइट, क्योंकि डोलामाइट घुलता नहीं है, नीचे बैठता है। डोलामाइट लेने के दो फायदे हैं, एक कि हल्का सा माल को सूखा रखता है, दूसरा कॉस्ट को नीचे करता है, क्योंकि सबसे सस्ता आइटम यही है डोलामाइट। तो ये देखिए ये डोलामाइट हमने 10% तक डाला, तो 45 में 10% डालेंगे तो 55 तक हम लोग यहाँ पे डोलामाइट डाल देंगे। ठीक है जी, ये डोलामाइट 10%, और इसको एक बार मिलाते रहना है, क्योंकि देखिए हाथ से ही मैं बना के आपको दिखा रहा हूँ। ये मिक्सर में आप डालोगे, मिक्सिंग में ये अपने आप से मिलेगा, लेकिन हाथ से कर रहे हैं तो हाथ से भी बन सकता है। ये प्रोसेस इसलिए बनाया सर कि कोई भी महिला, कोई भी व्यक्ति बिना मशीन के भी बनाना चाहे तो काम शुरू कर सकता है, लेकिन मशीन is always better. क्यों? क्योंकि वो अच्छे से मिलाती है, प्लस आपका टाइम और एनर्जी भी बचाती है। तो मैं हमेशा कहता हूँ कि छोटा मशीन लगाओ, बड़ा मिक्सर ज़्यादा लेने का ज़रूरत नहीं है अगर इस प्रोसेस से बना रहे हो तो। अगर वो 15 आइटम लेके बना रहे हो तब तो चाहिए बड़ा मिक्सर, क्योंकि उसमें टाइम ज़्यादा लगेगा। इसमें मिक्सिंग का टाइम सिर्फ 1 से 1.5 मिनट हो जाता है। तो देखिए हाथ से हमने इसमें मिला लिया। इसमें अब हम लोग डाल देंगे नमक। बेटा नमक कहाँ गया?
पॉज कर लो, इधर आओ। नमक कहाँ इंडस्ट्रियल सॉल्ट होता है। एक्चुअली नमक एक ही चीज़ होती है, जब इसको निकाला जाता है तो ये कम रिफाइंड है। जो हम लोग खाते हैं वो घरेलू जो आप कह रहे हो, जो मतलब हम लोग खाते हैं, हम इसको भी खा सकते हैं, लेकिन ये रिफाइंड कम है।
रिफाइंड।
देखिए हम इसको भी खा सकते हैं।
एक पाउच में भी आता है वहाँ पे, वो किस टाइप का होता है?
तो ये भी नमक वही है, सेम है,
नहीं, सस्ता वाला आता है वो 5 या 6।
वो आयोडाइज्ड होता है, ठीक है।
हाँ,
जो हम खाते हैं इसका और ज़्यादा रिफाइंड वर्जन है और आयोडाइज्ड है। ये इंडस्ट्री में यूज़ होता है, ये सस्ता मिलता है, वो थोड़ा महंगा मिलता है।
नहीं, वो 5 या 6 रुपए की रेंज में है वो किलो के हिसाब से तो वो।
मेरे को एक बार दिखाइएगा, मैं देखूंगा फिर मैं आपको बता पाऊंगा कि पाउच में आपने क्या चीज़ देखी, ठीक है, तो दिखा दिएगा।
हाँ, वो पाउच में था तो। हाँ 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 हाँ।
लेकिन यही नमक होता है जो समुद्र से निकाला जाता है, एक ही प्रोसेस है, बस इसको और रिफाइन किया जाता है, फिर वो खाने लायक बनाया जाता है और बेटर किया जाता है। तो इसमें हम लोग नमक लगभग लगभग 50% तक डालते हैं। आप भी अपने फॉर्मुलेशन में कितना डाल लेते हैं? 50 से 60% तक डाल लेते हैं। तो इतना ही नमक पड़ता है अगर आप मिड सेगमेंट का प्रोडक्ट बना रहे हैं। तो इसमें देखिए हम लोग बिल्कुल डस्ट वाला ले रहे हैं। देखिए डस्ट वाला नमक है, इसमें एक फ्री फ्लो भी आता है दानेदार, आप दोनों का कॉम्बिनेशन भी ले सकते हैं या आप सिर्फ डस्ट ले सकते हैं। हम डस्ट इसलिए ले रहे हैं क्योंकि ये जल्दी घुलता है और जल्दी रिजल्ट भी देता है। दानेदार नमक देर से घुलता है, तो हम लोग इसमें 50% तक डस्ट मिला देंगे।
हम्म,
ये लगभग लगभग 50% तक हमने इसमें नमक मिला दिया। अभी देखिए ये पूरा washing powder आपका तैयार हो रहा है और कितना आसान तरीके से हो रहा है। सिर्फ इसमें 3 आइटम अभी पड़ गए हैं। अच्छा, इसकी आपको वैल्यू बढ़ानी है, मतलब इसमें आपको लगता है कि थोड़ा सा सफाई बढ़ानी है, तो अपने हिसाब से कास्टिक थोड़ी सी बढ़ा दीजिए, सोडियम मेटासिलिकेट आप बढ़ा सकते हैं, ठीक है। आपको लगता है कि आपके हिसाब से ठीक है तो उसमें कुछ मिलाने की जरूरत नहीं है। ऑल्दो इसमें प्रीमिक्स में सब कुछ पड़ा है, लेकिन क्योंकि 50% नमक आ गया है जो काम नहीं करता है, और काम करने वाली चीज़ कितनी रह गई इसमें, ओनली 40%। तो उसके हल्की सी वैल्यू को अप करने के लिए आप इसमें थोड़ा सा कास्टिक मिला सकते हैं, या 1 से 2%, 1 से 2% सोडियम मेटासिलिकेट मिला सकते हैं, 1 से 2% इसमें कोई भी चीज़ मिला सकते हैं जिससे हल्की सी वैल्यू बढ़ जाए, सफाई आपकी बढ़ जाए, ठीक।
कितना कास्टिंग मिला सकते हैं सर जी इसमें? 102%। दो में से एक है।
अब इसमें ये देखिए, ये है ओटी पेस्ट। ये क्या करता है कि झाग और सफाई को बढ़ा देता है और फोम देर तक इसमें टिकती है। तो अब ये देखिए पूरा पेस्ट फॉर्म में हमने क्यों बनाया इसको, क्योंकि लिक्विड फॉर्म में इसको हमने पहले बनाया था। लिक्विड फॉर्म में ये माल को गीला कर रहा था और AOS और SLES आपका जैसा अभी पैकेट आया था गीला बिल्कुल, उसमें आपने SLES डाला, AOS डाला मान लीजिए, तो माल को गीला करता है। पेस्ट सेमी सॉलिड है, इतना माल को गीला नहीं करता। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें आपको एक्स्ट्रा इसमें कुछ डालने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा ही इसमें हमने ओटी पेस्ट मिला लिया। देखिए
और इसमें सिलिका वगैरह कुछ भी डाली तो
तो ओटी पेस्ट के मानक क्या है सर जी?
सिलिका डालने की जरूरत
नहीं है।
सर जी ओटी पेस्ट की मानक कितनी होनी चाहिए जैसे बड़ा बैच बना रहे हो?
नहीं है। 2 से 2.5 किलो, 100 किलो में 2 से 2.5% ये आप मिला लीजिए।
जी।
देखिए मशीन से सब चीज़ें जल्दी मिल जाती हैं, हाथ से थोड़ा सा टाइम लगता है।
जल्दी मिल जाती है।
तो मैं आपसे कहूँगा कि छोटा मशीन लगा लोगे तो ज़्यादा बेटर हो जाएगा।
जी
आपको भी ये सजेस्ट किया मैंने कि छोटा लगा लो, बहुत ज़्यादा बड़ा करने का ज़रूरत नहीं है।
जी जी जी।
अब इसमें आप परफ्यूम और दाना डाल सकते हैं अपने हिसाब से। कलर मिलाना चाहें कलर मिला सकते हैं।
सर जी कलर अभी मिलाएंगे या कुछ इसके?
देखिए कलर अगर आप नमक में ही पहले से मिला लेते हैं और इसमें डाल देते हो ज़्यादा बेटर रहता।
अच्छा।
अभी मिलाएंगे तो जल्दी से मिलेगा नहीं, लेकिन कलर कभी भी मिलाओ पहले नमक में मिला लो,
हम्म
जी
फिर उस नमक को इसमें मिला लो।
क्योंकि नमक की मात्रा ज़्यादा है।
ज़्यादा है तो कलर पूरे उसमें डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा इवनली। ठीक है जी। अब इसमें आप परफ्यूम डाल सकते हैं, कोई और भी चीज़ डाल सकते हैं। जैसे मैं इसमें अब जैसे देखिए ये AOS powder है, अगर आपको इसकी फोमिंग लगता है कम आ रही है, हल्की सी और बढ़ानी है, तो 1% AOS powder मिला लो, या प्रीमिक्स भी बढ़ा सकते हो। 8 आना 1 रुपया कॉस्ट बढ़ेगी, लेकिन क्वालिटी आपकी 10 टाइम्स इंक्रीज जाएगी।
हम्म
तो मैंने इसलिए एक ऑप्शन यहाँ पे छोड़ा कि आप अगर कोई चीज़ अपने हिसाब से, अपनी ट्यूनिंग के हिसाब से, अपनी मार्केट के हिसाब से कुछ बढ़ाना घटाना चाहो तो आप इसमें ला सकते हो। लेकिन आप ये समझ लीजिए यहीं पे washing powder बन के तैयार हो गया, यही आपका फोमिंग क्लीनिंग सब कुछ करेगा। इसलिए इसमें मैं अभी कुछ बना के मिला नहीं रहा हूँ, पहले मैं आपको यहीं तक का दिखाऊं। अगर इसकी वैल्यू बढ़ानी है तो फिर हम कुछ भी इसमें मिला के इसकी वैल्यू को कभी भी बढ़ा सकते हैं। इसमें बस आपको परफ्यूम और दाना मिलाना है। अभी हमने इसमें कास्टिक भी नहीं मिलाई है, अगर नेसेसिटी है तो बढ़ाओ।
हम्म।
वैसे मेरे को नहीं दिखती है, लेकिन कई बार आदमी कहता है कि भैया थोड़ी सफाई बढ़ा दीजिए, तो हम लोग 1-2% इसमें बोल देते हैं कि कास्टिक।
अगर 1-2% अगर हम मान लीजिए 1-2% अगर हम इसमें कुछ एक्स्ट्रा मिला देते हैं तो सर्फ एक्सेल की क्वालिटी मैच कर जाएगा।
सर जी कास्टिक सोडा मिलाने का सिस्टम क्या होता है सर जी?
सर इसमें आपको अगर आप इसमें नमक कम कर दोगे तो ये खुद में ही सर्फ एक्सेल है। अगर आपको सिर्फ सर्फ एक्सेल बनाना है तो प्रीमिक्स में सिर्फ 10% नमक मिला दो, बाकी दाना परफ्यूम मिला दो, तो ये खुद में ही सर्फ एक्सेल आ जाएगा।
स्टार्टिंग में तो क्वालिटी A1 देनी होगी।
वही मैं आपसे कह रहा हूँ, ये खुद में ही सर्फ एक्सेल की तरह दिखेगा।
अगर इसकी क्वालिटी बढ़ानी है तो नमक को कम ज़्यादा करना पड़ेगा।
नमक को और डोलामाइट को, फिलर्स का काम क्या है?
हाँ।
वजन बढ़ाना और क्वालिटी को घटाना।
जी जी।
और केमिकल का काम क्या है? केमिकल सारे, ऐसा समझो कि 10-11 केमिकल एक आइटम में डाल दिए मैंने, तो केमिकल तो एक ही जगह आ गए। हर एक washing powder के दो पार्ट हैं, केमिकल और फिलर्स। केमिकल है, ज्यादा बढ़ा के चलोगे केमिकल तो ज्यादा अच्छी क्वालिटी हो गई, फिलर ज्यादा बढ़ा के चलोगे तो क्वालिटी डाउन हो गई।
हम्म।
सिंपल सी बात है। ये कोई भी समझदार आदमी समझ के इसको अपने हिसाब से इसको सेट कर सकता है। आपको अगर
जैसे सर जी।
इसको अगर और डाउन करना है तो और नमक ज़्यादा मिलाना पड़ेगा।
15 रुपए केजी का पाउडर बनाना है, अगर आपको 15 रुपए केजी या 18 रुपए केजी का पाउडर बनाना है, बिल्कुल सस्ता, 100 में 2.5 केजी का, तो इसमें आप नमक ही बढ़ाओगे और डोलामाइट बढ़ाओगे।
और डोलामाइट बढ़ेगा।
ठीक। अब जैसे हमने इसको मिड सेगमेंट का बनाया 30 रुपए का, तो हमने इसमें लगभग 50-60% केमिकल डाले, 50% केमिकल लगभग लगभग डाले और 50% लगभग लगभग फिलर डालें।
हम्म।
तो ये मिड सेगमेंट का है, बीच का है, ना बहुत ज्यादा अच्छा ना बहुत ज्यादा खराब।
जी। खराब।
अब ये घड़ी व्हील के आसपास की क्वालिटी आपके सामने आ गई है। अब इसमें आपको सिर्फ दाना मिला देना है। ये देखिए दाने रखे, थोड़े से दाने मिला दीजिए इस तरीके से, बस ये washing powder बन गया।
जी।
बस इसमें परफ्यूम मिला दीजिए, दाना मिला दीजिए। अब
जैसे ये परफ्यूम जो होता है ये इसका अलग आता है या जो बाजार में होता है वो कोई कुछ भी यूज कर सकते हैं?
सर इसका जो परफ्यूम होता है वो आपको वाटर सॉल्युबल परफ्यूम मिलानी चाहिए। इंडस्ट्रियल परफ्यूम्स आती हैं, वाटर सॉल्युबल होती हैं, पानी में घुलने लायक होती हैं, ठीक है।
हम्म। हाँ, बोलने लायक होती है।
वो आप मिलाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा।
हम्म हम्म
इसमें वाटर सॉल्युबल परफ्यूम्स होती हैं, वो आप मिला दीजिए। अच्छा, अभी इसको मैंने छाना नहीं है, ठीक है।
जी।
ये हाथ से ही मैंने अभी सिर्फ इसको मिक्स कर दिया, क्योंकि इसके बाद ये केज मिल में जाएगा अगर आप मशीन लेंगे तो, नहीं तो एक छन्ने से उसको छाना जाता है तो ये और रिफाइंड हो जाता है।
हाँ।
तो इसको अभी हमने छाना नहीं है, तो अभी हम इसको यहीं पे पॉज कर रहे हैं और इसको बाहर लेके चलते हैं और इसकी क्वालिटी को हम लोग टेस्ट करते हैं कि झाग सफाई ये कितना दे रहा है।
सर जी मैं ये पूछ रहा था, जैसे कास्टिक सोडा मिलाना उसका प्रोसेस क्या होता है?
कास्टिक को अगर आपको मिलाना है तो कास्टिक पट्टी फॉर्म में होता है, चिप्स फॉर्म में होता है। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ।
जी।
1 किलो कास्टिक को 1 लीटर पानी में घोल के 2 लीटर सोल्यूशन बनता है।
जी।
हम्म।
1 लीटर कास्टिक लिया, 1 kg caustic लिया, 1 लीटर पानी लिया,
1 लीटर पानी में।
हाँ,
धीरे धीरे घोलिएगा, उसका सोल्यूशन बनेगा।
जी जी जी।
सोल्यूशन जो बनेगा उसको 2 लीटर, 2% इसको 2 लीटर तक इसमें आप डाल सकते हैं, 2% तक
जी।
100 किलो में 2 किलो।
डाल सकते हैं, 100 किलो में 2%। इससे इसमें थोड़ी सी सफाई और मैल कटिंग का वो सिस्टम बन जाएगा, तेज हो जाएगा,
2 पर। जी जी।
हम्म
ठीक है। चलिए इसको बाहर एक बार हम लोग इसको दिखाते हैं आपको।
जी सर।
चलिए इसको पॉज कर दीजिए। देखिए इसमें नॉर्मली हम लोग ने पानी ले लिया, एक बार आप झाग बना के दिखा दीजिए कि झाग तो नहीं है इसमें, ठीक पानी है ना नॉर्मल आपके सामने भरा है। अब आप अपने हिसाब से जितना डालते हैं उसको यूज़ करिए। बस बहुत ज़्यादा डाल दिया, बस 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 बस, बहुत ज़्यादा डाल दिया आपने, बहुत ज़्यादा डाल दिया आपने। इसको एक बार घोल लीजिए। देखिए सबके झाग बनाने का तरीका अलग होता है।
हम्म।
ये वीडियो पे इस बात पे भी मैं आपसे बात करूंगा, क्यों? क्योंकि देखिए सब अपने अपने तरीके से झाग बनाते हैं। अगर कोई कस्टमर अभी जैसे सर बना रहे हैं वैसे बनाएगा तो इस प्रोडक्ट को कहेगा अच्छा नहीं है, फेल, क्योंकि ये झाग बनाने का सही तरीका अभी नहीं है। इसीलिए मैंने पहले ही बोला था कि अगर वॉलंटियर इस काम को कर रहा है, क्योंकि सबका अलग अलग तरीका है, ठीक है सर। अगर आप झाग बनाते हैं तो ऐसा बनाते हैं, राइट, पर ये सही तरीका झाग बनाने का नहीं है। मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए पहले तो प्रोडक्ट को नीचे घोल लो, जितना घुलेगा उतना बढ़िया आएगा। और देखिए हाथ को इस तरीके से करिए और कम से कम मुझे लगता है कि 25 से 30 सेकंड झाग बनाना चाहिए।
अगर पहले वाले तरीके पे हम जाते तो ये प्रोडक्ट फेल था। अब इस तरीके से बनाएंगे तो अब ये प्रोडक्ट कैसा आपको लग रहा है? झाग वाइज बढ़िया लग रहा है।
हाँ अच्छा जी जी।
बेटर।
अब आप इसमें चिकनाहट देख सकते हैं हाथ में डाल के।
यार
तो अभी अंकल आपसे थोड़ी देर पहले मैं जो बात कर रहा था अंदर,
ये फंक्शन सक्सेसफुल है।
जैसे मैं अंदर जो आपसे बात कर रहा था कि झाग बनाने का तरीका सबका अलग होता है, अब आप इस बात को समझे।
ना डालना है
ये रोज हम लोग फेस करते हैं।
हाँ जी, धो लो इसे, धो लो।
हाँ और हाँ
एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ, पॉज करो। देखिए, चलो इसका कुछ वजन होगा
नहीं है कुछ नहीं। जी।
बिल्कुल होगा, बिल्कुल है।
है? चालू कर रही है, डूब नहीं रहा अंदर।
ये तो बिल्कुल नहीं, वो वजन वाला नहीं।
क्या इसका कुछ वजन होगा?
नहीं
देखिए
नहीं नहीं, कुछ नहीं है, वजन नहीं।
इसका वजन है। तो मैं आपको जो झाग की क्वालिटी दिखा रहा हूँ वो ये दिखा रहा हूँ कि इसकी जो झाग है उसका घनत्व इतना है। अभी यही मैं अगर AOS की या SLES की झाग बनवाता, इस पर प्रोडक्ट डलवाता, कल सर ने देखा था वो खत्म हो गया था, वो अंदर चला गया था। अभी वीडियो है, मैं सबको वीडियो भी दिखाता हूँ क्योंकि अभी यूट्यूब पे गया नहीं, वो कल जाएगा, ठीक है। तो ये जो झाग है इसकी क्वालिटी इतनी ठीक है कि आप उसको आराम से हाथ से उठा सकते हैं। ये देखिए है क्वालिटी अच्छी, और ये देखिए कहीं पे भी मर नहीं रही है।
जी बिल्कुल।
और इसको देखिए मैं यहाँ पे उसको निकाल के यहाँ रख देता हूँ। ये देखिए
अच्छी है क्वालिटी।
हवा देखिए कितनी तेज चल रही है,
हाँ
स्टेबिलिटी है झाग में।
जी
जी।
अच्छा एक मिनट आप वो लाना टेस्ट ट्यूब, ये आप पकड़ लीजिए। अभी इसमें कोई मैल नहीं है, ठीक, और साफ ही है, वैसे तो गंदा है भी नहीं ज़्यादा।
वो तो साफ ही है, दूसरा कुछ डालो।
दूसरा कुछ करवा दें,
ये तो है, पता चल जाएगा।
चलो कर लो, इसको भी धो लो।
वो भी कर लो, दूसरा भी कुछ डाल देंगे।
ये तो निकल जाएगा,
ये डाल दे, गंदा दिख रहा है आप लोगों को? दिख रहा है? ये हमारे लेबर वेबर करती है, तो आप चाहो तो उसको भी धो सकते हो, कहो तो इसको डाल दें।
यही गंदी
पहले उसको सफेद वाला को धो लेते हैं आप।
चलिए पहले इसको धो लीजिए, धोइए।
धो लीजिए भाई साहब, धो लीजिए, बढ़िया से धोइए। दाग उग निकला के लिए चेक कर।
उसे पता लग जाएगा।
सफेद।
धोते समय चिकनाहट है,
जी बिल्कुल चिकनाहट है, पानी भी अभी पूरी तरह से, और मुझे लगता है पूरी तरह से साफ ही हो गई।
जहां गंदा है एक बार उसको वहां पे ले जाके रगड़िए, देखिए वहां से मैल छूट रहा है। धोने में फीलिंग आराम से आ रही, कोई बहुत ऐसा तो नहीं कि हाथ रुक रहा है, रगड़ रहा है आराम से। धोते समय कोई परेशानी तो नहीं?
ना परेशानी कुछ नहीं हो रही है, ना हाथों में कोई परेशानी हो रही है और चिकनाहट भी है।
क्या झाग मर रहा है धोने के बाद? हैं? इसको पानी से वो कर लीजिए, ये और साफ हो जाएगा। पहले से हुआ कुछ साफ?
हाँ, पहले से काफ़ी साफ।
नहीं, पहले साफ हुआ।
डाल दो ना।
क्योंकि अभी आपने सिर्फ एक ही मिनट किया है। अभी इस गंदे कपड़े को धो लें, इसको आप हटा के इसको धो के इसको यहाँ टांग दीजिएगा। इसको धो लें, ये बहुत गंदा है, आपको दिख रहा है, ये पहले का पानी निकाला हुआ है, ठीक है। हम दोबारा से निकाल देते हैं कि इसको रखें अंदर, चलिए इसको अलग रखते हैं। ये गंदा है, देखिए बहुत गंदा है। पता है आधे मेरे स्टाफ बहुत खुश रहते हैं, मैं उनके कपड़े धो देता हूँ दिखाते दिखाते लोगों को। बहुत गंदा था, सबको याद है ना ये कपड़ा।
जी बिल्कुल काफ़ी गंदा था।
जी जी जी।
स्टेन प्रॉपर जाना चाहिए सर।
देखिए सर, इसमें आप कुछ भी स्टेन के लिए बढ़ा सकते हैं, जैसे मैंने अभी आपसे बोला, अंदर भी बोला, थोड़ी कास्टिक बढ़ा सकते हैं या स्टेन रिमूवर बढ़ा सकते हैं। कितना चाहिए ये आपको जज करना है। इसमें बेसिक से ऊपर सफाई है, जितनी बाजार में जो दूसरे प्रोडक्ट सफाई दे रहे हैं उससे ऊपर सफाई ऑलरेडी आ गई है। अब आपको कितना इससे ऊपर जाना है ये आपको डिसाइड करना है। आप अपने हिसाब से चीज़ों को बढ़ा घटा सकते हैं।
रेंज की
लेकिन देखिए प्रोसेस कितना ईजी कर दिया मैंने, 10 आइटम की जगह सिर्फ 2-4 आइटम डाल के ही washing powder को बना दिया। अब किसी भी चीज़ में थोड़ी थोड़ी कोई चीज़ बढ़ाएंगे तो उसकी वैल्यू तो बढ़ेगी। इसीलिए मैं कहता हूँ कि बेसिक चीज़ तो हमसे बनवा लो, फिर जो ट्यूनिंग करवानी है फाइन ट्यूनिंग अपने अपने हिसाब से 1-2 केमिकल प्लस माइनस करके उसको आप ट्यून करवा सकते हो।
देखो 1 मिनट तक मैंने ज़्यादा से ज़्यादा धोई है ये। और ये हमारे लेबर की शर्ट थी जो काफ़ी गंदी थी। आपको देखिए मैल निकलता हुआ दिख रहा होगा, दिख रहा है पानी काला। अब जो 1 मिनट में इसने जितनी मैक्सिमम सफाई करी उसने कर ली। वैसे सफाई का तरीका ये कि कपड़े को भिगो के 10-5 मिनट छोड़िए, उसके बाद करिए, जितना गंदा है साफ होगा। लेकिन मैं सिर्फ आपको अभी 1 मिनट की सफाई दिखा रहा हूँ। 1 मिनट में कपड़ा पहले से साफ जितना होना था हुआ है। अभी ये और भी होगा जितना उसको धोते जाएंगे, लेकिन 1 मिनट में भी इसमें सफाई हुई। और इसका देखिए ये प्रमाण है।
ये पहले का पानी, ये क्लीनिंग के पहले का, क्लीनिंग के बाद का।
भी अभी और धोएंगे और होगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा गंदा था। लेकिन 1 मिनट में जो इसने किया वो यहाँ से यहाँ तक है, देख रहा है जी।
जी जी।
दिखाई दे रहा है,
ये और अभी साफ होगा जितनी देर इसको भिगोएंगे और इसको निचोड़ेंगे, क्योंकि ये कपड़ा हमने वाकई में जो सबसे डर्टीएस्ट कपड़ा था उसको उठाया। इतना कोई डर्टी उठाता नहीं है, लेकिन फिर भी एक आइडिया लग गया होगा लोगों को कि ये सफाई कर रहा है। ठीक है जी।
बिल्कुल कर रहा है।
अब आपके मन में कोई भी सवाल रिलेटेड टू washing powder, अब देखिए इसको थोड़ा सा, इसको अभी हम अगर रिंस भी करेंगे कि देखिए इसमें अभी और सफाई बढ़ेगी। रिंस भी करना ज़रूरी है। रिंस का मतलब होता है कि इसके अंदर का जितना भी वो है, क्या नाम है, साबुन, वो छुटाना भी तो है। देखिए ये भी और छूटेगा। देखिए कुछ दाग जैसे ये है, जैसे देखिए तेल वेल के दाग हैं या जले के दाग हैं, ये सब तो नहीं जाएंगे।
ये नहीं है,
जल्दी नहीं जाता। अच्छा ही सर जी।
In touch with you through phone, ठीक है सर? हमको ट्रेन कैच है।
ठीक है सर, thank you. ठीक है सर, तो ये आपको चीज़ समझ में आई सर?
समझ में आई और
ठीक। अब ये जैसे ये है, ये वाला जो दाग है, इसको अभी रगड़ेंगे तो ये कम होता जाएगा, लेकिन ये किस चीज़ का ये समझना पड़ेगा, किसी तेल का है या किस चीज़ का है, ये धीरे धीरे। लेकिन इसकी बेसिक जो इसमें गंदगी थी, वो कालापन था, वो इसने साफ किया अभी इतनी देर में।
वो लगा
ये टाइम लगता है कपड़े को बिल्कुल साफ करने में, और ये हमने बहुत ही ज़्यादा कचरे वाला कपड़ा ले लिया था।
कपड़े कम से कम 10 मिनट तक तो फूले रहने।
हाँ, फूले रहे हैं, कुछ दाग आसानी से नहीं जाते। अभी एक मेरे पास भाई साहब आए थे, उन्होंने मेरे को चैलेंज किया कि सर आपका क्या washing powder जंग के दाग, ग्रीस के गंदे से गंदे दाग साफ कर देगा? मैंने उनसे कहा कि सर आप ऐसा चाहते हैं वॉशिंग वाटर बना के देना? कहते हैं हाँ। हमने कहा फिर उसकी गारंटी मैं नहीं लूंगा, वो कपड़े के साथ साथ रंग और वो सब भी साफ करेगा। कह रहा है अरे तो फिर आपका पाउडर कैसे अच्छा हुआ? हमने कहा कि एक काम करिए, आप बाजार से सर्फ एक्सेल ले आइए। वो बाजार से एक्चुअली सर्फ एक्सेल खरीद के लेके आया। मैंने कहा मैं नहीं लाऊंगा, आप लेके आइए, जब आप लेके आएंगे तो मेरी बात को समझेंगे। तो वो सर्फ एक्सेल लेके आया। मैंने कहा ये लो सर्फ एक्सेल डालो और ये लो जंग वाला कपड़ा, उसको साफ करो। सर यकीन मानिए आधे घंटे लगे रहे सर, आधे घंटे बाद जवाब दे दिया कि जंग साफ नहीं होता, सर्फ एक्सेल से भी नहीं साफ हो रहा है। मैंने कहा कि आप बाजार से कोई भी ऐसा पाउडर ले आइए कि जो जंग के दाग, बहुत गंदे ग्रीस के दाग एक ही बार में साफ कर दे, ऐसा कोई पाउडर नहीं है। फिर उनको ये बात समझ में आई, अगर हम लोग एक ऐसा पाउडर बना भी सकते हैं लेकिन उसके साथ साथ ये कपड़े के कलर को भी फेड कर देगा। इसमें हम लोग डाल सकते हैं कुछ ऐसे केमिकल कि जो कपड़े में से गंदी चीज़ तो हटा देगा, लेकिन साथ साथ कपड़े के कलर को, कपड़े के फैब्रिक को, हर चीज़ को भी डिस्ट्रॉय कर देगा।
बिल्कुल।
तो हमको हर चीज़ माइल्ड फॉर्म में यूज़ करनी पड़ती है ताकि एक दो बार यूज़ करने के बाद चीज़ साफ और दिखने लगे। दूसरी चीज़, अगर सब कुछ washing powder ही कर पाता तो क्या ड्राई क्लीन का सिस्टम, ड्राई क्लीन वालों की दुकानें चलती? नहीं चलती। तो कुछ चीज़ें ड्राई क्लीन के लिए भी छोड़ दीजिए, कुछ चीज़ें washing powder के लिए छोड़ दीजिए। तो washing powder साफ कर पाए washing powder से करवाइए, जो ड्राई क्लीनर साफ करे उसको ड्राई क्लीनर से करवाइए, नहीं तो सबकी दुकानें बंद हो जाएंगी, सब अपना अपना काम कर रहे हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों, अगर आपको ये पूरा वीडियो अच्छा लगा, क्योंकि लंबा हो गया, I hope अगर यहाँ तक आप देख रहे हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। हम लोग सब चीज़ें लाइव करते हैं सर, सबको लाइव है, कोई भी चीज़ ऐसी तो नहीं है कि कोई स्क्रिप्टेड थी, डेली रूटीन में था।
नहीं सब। जी जी।
तो हम लोग सब कुछ लाइव कर रहे हैं और एक एक चीज़ पे काम कर रहे हैं, झाग पे, सफाई पे, कॉस्ट पे। उसके साथ साथ हम लोग सबसे ज़्यादा तो कोशिश ये कर रहे हैं कि आपको कम से कम आइटम लेके वॉशिंग पाउडर बनाने का वो मिले फॉर्मुलेशन, जिससे आपकी लाइफ इजी हो, आपकी लाइफ सिंपल हो। जो महिलाएं देख रही हैं, जो घर से काम करना चाहती हैं, मेरे पास बहुत बार फ़ोन आता है उनका कि सर इसमें 12-13 आइटम डलते हैं, इतने आइटम लेके मैं washing powder नहीं बना पाते, हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कौन सा किस रेशियो में रखना है, डालना है, फिर हाथ में भी स्लरी लगती है, कास्टिक लगता है, तो इसका क्या करें। तो हमने क्या किया कि मात्र 6 आइटम लेके washing powder बनाने का सिस्टम डेवलप किया हुआ है और काफ़ी सालों से इसको हम लोग चला रहे हैं। और ये देखिए कारगर है, काम करता है। और देखिए झाग धोने के बाद भी बिल्कुल ज़ीरो नहीं होती है, देखिए झाग अभी भी बनी हुई है। ये कपड़ा धोने के बाद है और दो बार कपड़ा धोया गया, एक बार गंदा धोया गया और एक बार ऐसे धोया गया है। तो देखिए अभी भी ये मरी नहीं है। मुद्दा ये है कि झाग बनाने का सही तरीका लोग नहीं कर पाते हैं। झाग अगर आप सही तरीके से बनाएंगे तो देर तक टिकेगी, अगर आप हल्का हाथ चलाएंगे तो झाग देर तक नहीं टिकेगी और बनेगी भी नहीं ज़्यादा। तो आपको लगेगा कि washing powder काम नहीं कर रहा। washing powder अगर काम करवाना है तो उसको थोड़ा सा ज़्यादा झाग आपको बनानी पड़ेगी। 25 से 30 सेकेंड हाथ को ऐसे फेंटें, जब आप इसको हाथ को ऐसे फेंटेंगे तो अच्छे से झाग बनेगी और आपको दिखेगी। आप ऐसे अपने कस्टमर्स को भी करके दिखा सकते हैं।
कोई क्वालिटी में आपको कोई भी आपको फॉर्मुलेशन सही करवाना हो या कोई समस्या आ रही है washing powder में, आप हमारी टीम से या मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में नंबर्स हैं, कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। और हाँ, आजकल मैं फेसबुक पे और इंस्टाग्राम पे और लिंक्डइन पे और साथ में ट्विटर पे भी, जो x.com हो गया उस पर भी मेरी hitran industries करके कंपनी लिस्टेड है, उसमें डेली वीडियोस पोस्ट हो रहे हैं, उनको भी जाके फॉलो करिए ताकि आपको और ज़्यादा अपडेटेड चीज़ें वहाँ से भी मिल पाएँ, क्योंकि वहाँ पे कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम चैनल पे नहीं डालते हैं, वहीं डालते हैं, तो वहाँ से आप हमसे जुड़ सकते हैं। आप फेसबुक पे hitran industries search कर लीजिए और फेसबुक पे आप इंस्टाग्राम पे भी जाके आप उस पर सर्च कर सकते हैं, हमारे पेज को फॉलो कर सकते हैं और चैनल तो है ही, आप उसको फॉलो करिए। 20 तारीख को वेबिनार शिफ्ट कर दिया है, जो आज था हमारा 15 तारीख को, किसी कारणों से 20 को हो गया और 20 को कंफर्म होगा। आज भी देखिए डेली ट्रेनिंग में काफ़ी लोग आए हुए हैं, यहाँ पे कम से कम 7, 8, 10 लोग हैं जो डेली ट्रेनिंग पे रहते हैं हमारे ऑफिस में। तो आप लोग आके डायरेक्ट ट्रेनिंग भी ले सकते हैं, नहीं तो आप वेबिनार ज्वाइन कर लीजिए जो नहीं आ पा रहे हैं। ऑनलाइन वेबिनार आप ही लोगों के लिए है, इसका पूरा कोर्स आपको बाद में वीडियो के तौर पे मिल जाएगा। 500 रुपीज़ की फीस है, डिस्क्रिप्शन में नंबर मैं दे दूंगा, उस पर आप कॉल करके टीम से बात कर लीजिए, वो आपको गाइड कर देगी कैसे एनरोल करना है। मात्र 4 से 5 दिन रह गए, इसको जल्दी से जल्दी करा लीजिए। Thank you friends, have a good day.